Okay students, so one D wave on string. So students, ये एक टाइप का ट्रांसवर्स वेव होता है, ठीक है। तो मैंने आपको बताया था कि दो टाइप की waves होते हैं, ट्रांसवर्स और लॉन्गिट्यूडनल। तो हम ट्रांसवर्स को पहले पढ़ेंगे। तो अब उसको पढ़ना स्टार्ट करने वाले हैं, अब उसको पढ़ना स्टार्ट करने वाले हैं। काफी मैथ्स वगैरह हमने देख लिए स्टूडेंट्स। तो अब ये one D wave on string क्या होता है, देखो सपोज करो स्टूडेंट्स एक रोप है, लंबी रोप है काफी, और वो दूसरे एंड पे वॉल से अटैच्ड है, दूसरे एंड पे वॉल से अटैच्ड है। एक एंड इसका एक आदमी ने पकड़ रखा है और वो ये वाला एंड पकड़ रखा है और उसको जर्क देता है, एक जर्क देता है, जर्क, ठीक है, एक कस के एक जर्क देता है रोप के इस एंड को। तो स्टूडेंट्स यहाँ पे क्या होता है, बहुत आसानी से आप समझ जाएंगे कि एक इस तरह का शेप क्रिएट हो जाता है रोप के ऊपर, रोप के ऊपर इस शेप, इस तरह का एक शेप क्रिएट हो जाता है और ये जो शेप है वो आगे की तरफ मूव करने लगता है। जस्ट थोड़ी देर बाद आप देखेंगे तो ये रोप कुछ ऐसी दिखेगी आपको, ये जो शेप है वो आगे की तरफ चला गया होगा, और थोड़ी देर बाद देखेंगे तो ये जो शेप है और भी आगे चला गया होगा, ठीक है स्टूडेंट्स। तो ये जो शेप है इसको बोलते हैं पल्स। ये जो शेप है इसको क्या बोलते हैं स्टूडेंट्स, पल्स, ठीक है। And this is actually our wave on string, wave on string, wave on string क्यों बोल रहे हैं, क्योंकि ऑब्वियसली ये स्ट्रिंग पे है। और वन डी वेव क्यों बोल रहे हैं, वन डायमेंशनल वेव है ये, वन डायमेंशनल वेव है क्योंकि ये जो वेव है वो रोप पे चल रही है और रोप वन डायमेंशनल है, रोप वन डायमेंशनल। जैसे साउंड जब होती है, साउंड, ठीक है, सपोज करो आप बोल रहे हो या कोई लाउड स्पीकर से आवाज निकल रही है, ठीक है, तो वो तीनों डायमेंशन में जाती है, ऊपर नीचे राइट लेफ्ट हर जगह फैलेगी, राइट। इन जनरल अगर हम साउंड प्रोड्यूस करते हैं तो हर डायरेक्शन में वो ट्रैवल करेगी, ठीक है। तो साउंड जो है that is an example of three D wave, three D wave, ठीक है। इसलिए साउंड को पढ़ना थोड़ा सा कॉम्प्लिकेटेड भी होता है क्योंकि इसमें थ्री डी इन्वॉल्व होता है थोड़ा सा, पर this is a one dimensional wave. यहाँ पे एक छोटा टर्म और हम देख सकते हैं, अगर ये आदमी बार बार जर्क दे, बार बार जर्क दे रोप को, तो यहाँ पे क्या होगा कि कई सारी पल्सेस बन जाएंगी स्टूडेंट्स, ठीक है। तो यहां पर तीन बार आदमी ने जर्क दिया, पहली बार दिया तो ये पल्स बना, दूसरी बार दिया तो ये पल्स बना, तीसरी बार दिया तो ये पल्स बना। तो अब यहां पे इनको बोलते हैं train of pulses, train of pulses, right. तो अब स्टूडेंट्स ये जो वेव है, अब इसके अंदर बहुत सारी फिजिक्स छुपी हुई है जो समझना हमारा यहां पर एम है, तो उसी को चलो हम समझना अब शुरू करते हैं स्टूडेंट्स। तो एक सिचुएशन यहां पे इमेजिन करते हैं स्ट्रिंग वेव को समझने के लिए, ठीक है। सपोज करो यहां पे एक टेबल है, ये एक टेबल का सरफेस है, ऐसे एक टेबल का सरफेस है, ठीक है। अलोंग the table मैंने एक्स एक्सिस ले लिया है अपना, राइट, और परपेंडिकुलर the table मैंने ऊपर हवा में वाई एक्सिस ले लिया है, ओके। आज सपोज करो कि ये तो ओरिजिन है ही, ओरिजिन है ये, और इस टेबल पे बहुत सारे छोटे छोटे बॉल्स रखे हुए हैं, बहुत ही छोटे छोटे बॉल्स रखे हुए हैं, एकदम बगल बगल में बहुत सारे छोटे छोटे बॉल्स रखे हुए हैं। जैसे यहाँ पे एक छोटा सा बॉल रखा हुआ है, फिर इसके बगल में एक छोटा सा बॉल रखा हुआ है, थोड़ा दूर बना रहा हूं लेकिन वो बहुत पास पास है, मुझे दूर इससे बनाना पड़ा नहीं तो गंदा हो जाएगा डायग्राम बहुत। जैसे बहुत सारे छोटे छोटे बॉल्स रखे हुए हैं, बहुत सारे छोटे छोटे ऐसे बॉल्स रखे हुए हैं through out the x axis, पूरे टेबल पे, ठीक है स्टूडेंट्स। अब देखो ये जो ये जो बॉल्स हैं ये रेस्ट पे नहीं रहते हैं, ये जो बॉल्स है वो रेस्ट पे नहीं रहते, ये मूव करते हैं। कैसे मूव करते हैं मैं आपको बताता हूं। ये सबसे पहले ये बॉल मूव करता है, ठीक है। तो ये जो बॉल है ये बहुत ज्यादा पास बना दिया मैंने, दिक्कत हो गया मुझे थोड़ी। ये जो बॉल है वो ऊपर जाता है, ऊपर जाता है और फिर यू टर्न लेके नीचे आता है, फिर यू टर्न लेके नीचे आता है। पहले ये बॉल ऊपर जाता है, फिर यू टर्न लेके नीचे आता है, ठीक। ये जो दूसरा बॉल है ये भी ऐसे ही मूव करता है, ये ऊपर जाता है और फिर उतना ही ऊपर जाता है और फिर यू टर्न लेके नीचे आता है। वैसे ये बॉल उतना ही ऊपर जाता है, फिर यू टर्न लेके नीचे आता है, उतने ही टाइम में, ठीक है। तो इस तरीके से सारे बॉल एक ही टाइप का मोशन कर रहे हैं, सबके सब ऊपर जाते हैं सेम हाइट तक और फिर नीचे आते हैं, ठीक है। लेकिन थोड़ा डिफरेंस है स्टूडेंट्स। सबसे पहले ये वाला स्टार्ट करता है जो ओरिजिन पे, ठीक है, उसके बाद थोड़ी देर बाद, उसके थोड़ी देर बाद सेकंड वाला स्टार्ट करता है, उसके थोड़ी देर बाद थर्ड वाला स्टार्ट करता है, उसके थोड़ी देर बाद फोर्थ वाला स्टार्ट करता है, and so on and so on. आप समझ लो, सबके सब एक साथ ऊपर जाएं और एक साथ नीचे जाएं ऐसा नहीं होता है। सबसे पहले ये स्टार्ट करेगा, फिर थोड़ी देर बाद ये, जस्ट थोड़ी देर बाद ये, जस्ट थोड़ी देर बाद ये, एंड सो ऑन। तो हम लिख सकते हैं all the balls, all the balls do identical motion, all the balls do identical motion but shifted in time, but shifted in time, ठीक है। अब देखो ये जो इनका इस टाइप का मोशन है उससे एक इंटरेस्टिंग फिनोमेना होगा जो हमें समझने की जरूरत है। तो वापस से मैं एक्स और वाई एक्सिस बना लेता हूं वैसा, और सपोज करो स्टूडेंट्स कि यहां वाला जो पार्टिकल है, यहां वाला जो पार्टिकल है वो अभी मूव करते हुए टॉप पे पहुंच गया है, ठीक है, वो मूव करते करते अभी टॉप पे पहुंचा हुआ है, ठीक है, ये वाला पार्टिकल अभी टॉप पे है। तो आप ये बताओ कि इसके जस्ट बाद वाला पार्टिकल, जस्ट बाद वाला जो पार्टिकल है वो कहां पर होगा स्टूडेंट्स? ये अगर टॉप पे है तो इसने थोड़ी देर बाद चालू किया होगा, थोड़ी देर बाद चालू किया होगा, तो ये थोड़ा सा नीचे होगा स्टूडेंट्स, ठीक है। इसके और बाद वाला देखेंगे तो ये और भी थोड़ा सा नीचे होगा, इसके बाद वाला देखेंगे तो ये और भी थोड़ा सा नीचे होगा, इसके बाद वाला देखेंगे तो ये और भी नीचे होगा, शायद इसने अभी तक स्टार्ट ही नहीं किया होगा, समथिंग लाइक this, ठीक है स्टूडेंट्स। और इसके बाद वाला देखेंगे तो उन्होंने भी शायद स्टार्ट नहीं किया होगा, समझ रहे हो। अब इसके पहले वाले पार्टिकल्स देखते हैं, ये अभी अपने टॉप पे, ये अपने टॉप पे, तो इसके पहले वाला कहां पे होगा?
इससे जस्ट पहले वाला जो पार्टिकल होगा, इससे जस्ट पहले वाला जो पार्टिकल होगा वो कहां पे होगा, वो और पहले स्टार्ट किया था, तो स्टूडेंट्स आप समझ सकते हो कि ये ऊपर जाके नीचे आ रहा होगा, अभी ये ऊपर जा चुका है, अब नीचे आ रहा होगा तो शायद यहाँ पे होगा, ठीक है। ऊपर जाके ऊपर जाके ये नीचे आ रहा होगा, यहाँ पे होगा, ठीक है, क्योंकि इसने और पहले स्टार्ट किया था। इससे थोड़ा और पहले वाला पार्टिकल देखेंगे तो ये और पहले स्टार्ट किया था तो ये भी और नीचे आ गया होगा स्टूडेंट्स, ठीक है। इससे और पहले वाला पार्टिकल देखेंगे तो ये और नीचे आ गया होगा, इससे और पहले वाला पार्टिकल देखेंगे तो वो सब आके रुक गए होंगे, अब ये वो सब आके रुक गए होंगे, राइट। तो इस टाइप का कुछ सीन होगा, आप समझ रहे हैं मेरी बात, ठीक है। तो ये बॉल्स मूव कर रहे हैं तो आप अगर दूर से देखोगे तो आपको क्या दिखाई देगा, आपको स्टूडेंट्स आपको ऐसा एक शेप दिखाई देगा। सॉरी थोड़ा सा गड़बड़ हो गया, आपको एक ऐसा शेप दिखाई देगा रोप पे जो कि इन पार्टिकल्स के लोकेशन से बनेगा, जो इन पार्टिकल्स के लोकेशन से बनेगा, तो ऐसा एक शेप दिखाई देगा, ठीक है, समझ में आ रही बात, ठीक है। अब जस्ट थोड़े देर बाद अगर आप देखोगे इस रोप को, जस्ट थोड़े देर बाद, फ्रैक्शन ऑफ सेकंड बाद, हाफ अ सेकंड और क्वार्टर अ सेकंड बाद अगर आप थोड़ी देर बाद देखोगे तो क्या होगा, सारे पार्टिकल्स मूव कर रहे हैं तो उनकी लोकेशन जो है स्टूडेंट्स वो चेंज हो गई होगी, राइट। तो जैसे ये वाला जो पार्टिकल है ये कहां पे होगा, जस्ट थोड़ी देर बाद, ये टॉप पे था, अब ये थोड़ा नीचे आ जाएगा स्टूडेंट्स, ध्यान देंगे डायग्राम थोड़ा गंदा हो जाएगा इसलिए आप थोड़ा ध्यान देंगे, वो थोड़ा नीचे आ गया होगा, ठीक। ये जो पार्टिकल्स है ये ऊपर जा रहा था, ये ऊपर जा रहा था, ये ऊपर जा रहा था, ऊपर जा रहा था, आप ध्यान करो इसने let start किया, ये ऊपर जा रहा था, ये शायद टॉप तक पहुंच गया होगा, ये जो है ये थोड़ा और ऊपर पहुंच गया होगा, ये थोड़े थोड़ा और ऊपर पहुंच गया होगा, ये जो है वो स्टार्ट कर दिया होगा इसने मोशन और थोड़ा ऊपर पहुंच गया होगा, लेकिन नीचे वाले अभी भी ये सब नीचे ही होंगे, right. What about this particle, ये नीचे आ रहा था स्टूडेंट्स, थोड़ा टाइम बीत गया है और नीचे आ जाएगा ये, राइट, ये और नीचे आ जाएगा, थोड़ा टाइम बीत चुका है, ये शायद बिल्कुल नीचे आ जाएगा, ठीक है। तो ये ऐसी कुछ लोकेशंस होगी लोकेशंस होंगी इन पार्टिकल्स की थोड़ी देर बाद, जस्ट थोड़ी देर बाद। तो और आपको कैसा शेप दिखाई देगा स्टूडेंट्स, आप समझ रहे होंगे। अब आपको ध्यान से बनाना पड़ेगा मुझे, ऐसा कुछ शेप दिखाई देगा जो इन पार्टिकल्स की लोकेशन से बन रहा है, ऐसा एक शेप दिखाई देगा जो इन पार्टिकल्स से लोकेशन से बन रहा है, ठीक है। तो आप समझ रहे हैं स्टूडेंट्स यहां पे क्या हो रहा है। एक और केस देख लेते हैं। अब जस्ट थोड़े और देर बाद क्या होगा, अब यहां पे बनाना बहुत कॉम्प्लिकेटेड है मेरे लिए। ये जो है ये टॉप पे है, ये नीचे आ गया होगा, तो let me use different colour, वो नीचे आ गया होगा। ये जो है ये टॉप पे चला गया होगा, ये थोड़ा और ऊपर चला गया होगा, ये थोड़ा और ऊपर चला गया होगा, ये थोड़ा और ऊपर चला गया होगा, ये जो है ये थोड़ा नीचे आ गया होगा, ये जो है वो थोड़ा नीचे आ गया होगा, ये थोड़ा नीचे आ गया होगा, राइट, ये थोड़ा ऊपर, ये वाला भी चालू नहीं होगा। तो अब ये जो येलो में आपको दिख रहा है ये पार्टिकल्स को मैं ज्वाइन कर दूंगा तो वैसा एक शेप आपको रोप पे दिखाई देगा, something like this, ठीक है। वैसे हम चाहें तो we can keep drawing shapes which we will see time after time, right students? तो students you can see a very interesting fact that is going on here कि अगर आप इसको दूर से देखोगे तो आप देखो आपको एक शेप जो है वो राइट की तरफ जाता हुआ दिखाई देगा, आपको एक शेप राइट की तरफ जाता हुआ दिखाई देगा। ये शेप जो पहले मैंने ऑरेंज में बनाया है, फिर ब्लू में और फिर येलो में, ये तो एक ही शेप है जो आपको आगे की तरफ जाता हुआ दिखाई देगा। A shape appears to move ahead, appears to move ahead. So इस तरह का शेप आपको आगे की तरफ जाता हुआ दिखाई देगा स्टूडेंट्स यहां पे। लेकिन स्टूडेंट्स आप सोच के देखें, क्या वाकई में कुछ आगे जा रहा है? क्या वाकई में कुछ आगे जा रहा है? Is something actually going ahead? No students, no, कुछ भी आगे जा नहीं रहा है। अगर आप पार्टिकल्स की बात करें तो वो मूव कर रहे हैं, लेकिन पार्टिकल्स तो वाई एक्सिस के अलॉन्ग मूव कर रहे हैं, राइट? पार्टिकल्स तो ऊपर नीचे मूव कर रहे हैं वाई एक्सिस के अलॉन्ग, वाई एक्सिस के अलॉन्ग। उनका आगे एक्स एक्सिस के अलॉन्ग जाने का तो कोई सीन है ही नहीं, राइट? तो स्टूडेंट्स आप देख सकते हो बड़ा इंटरेस्टिंग काम यहां पे हो रहा है कि पार्टिकल्स वाई एक्सिस के अलॉन्ग मूव कर रहे हैं, ठीक है, सिर्फ वाई एक्सिस के अलॉन्ग मूव कर रहे हैं, लेकिन उनके मूवमेंट से एक इल्यूजन क्रिएट हो रहा है, एक इल्यूजन क्रिएट हो रहा है। ऐसा लग रहा है कि कुछ राइट साइड की तरफ जा रहा है, एक शेप राइट साइड की तरफ जाता हुआ आपको दिखाई देता है। तो इसी बात को मैं यहां पे लिखता हूं, Particles are moving along y-axis, but it creates an illusion that a shape is moving along x-axis. तो स्टूडेंट्स ये बहुत ही इंपॉर्टेंट पार्ट है हमारे डिस्कशन का, जनरली आपको बुक्स में नहीं मिलेगा ये सब। तो जहां पे आप ध्यान से देखें कि कैसे इल्यूजन क्रिएट होता है, कैसे इल्यूजन क्रिएट होता है waves में। अभी मैं आपको इसको स्ट्रिंग वेव से अटैच करके बताऊंगा, पर आप देखो कैसे पार्टिकल्स ऊपर की तरफ मूव करते हैं, लेकिन इल्यूजन क्रिएट होता है कि जो शेप है वो राइट की तरफ जा रहा है स्टूडेंट्स। अब स्टूडेंट्स एक्चुअली में ये जो सिचुएशन मैंने डिस्क्राइब की है ये एक्चुअली एक स्ट्रिंग वेव की ही सिचुएशन है। This actually a situation of string wave. कैसे स्टूडेंट्स, शायद आप समझ ही गए होंगे। जैसे देखो मैं आपको बताता हूं कि ये जो रोप है, ये जो रोप है ये एक्चुअली बहुत सारे छोटे छोटे पार्टिकल से बनी हुई है, ऐसा आप सोच सकते हो स्टूडेंट्स। आप सोच सकते हो कि बहुत सारे छोटे छोटे पार्टिकल से बनी हुई है। बेसिकली रोप में बहुत सारे मॉलिक्यूल्स होंगे ना, राइट? रोप में बहुत सारे मॉलिक्यूल्स होंगे, उनको आप पार्टिकल्स की तरह सोच सकते हो।
ठीक है, तो आप ऐसा सोचो कि यहाँ पे एक पार्टिकल है, यहाँ पे एक पार्टिकल है, यहाँ पे एक पार्टिकल है, ऐसे बहुत सारे छोटे छोटे पार्टिकल्स हैं, ठीक है, which are actually molecules. तो रोप बहुत सारे छोटे छोटे बॉल से बना हुआ है, बहुत सारे छोटे छोटे मॉलिक्यूल्स या पार्टिकल से बना हुआ है, ठीक है। अब देखो जब ये आदमी जर्क देता है तो वो क्या करता है, वो इस एंड को पकड़ता है। तो आप सपोज करो, आप ऐसा सोचो कि इस पार्टिकल को उसने पकड़ा और जर्क कैसे देता है, इसको ऊपर ले जाता है और फिर इसको नीचे लेके आता है। बहुत जल्दी जल्दी ये करता है, वो ऊपर लाके इसको नीचे कर देता है, ऊपर ले जाके नीचे कर देता है, तो जर्क देता है वो। तो इस पार्टिकल को आदमी ऊपर ले जाता है और फिर नीचे कर देता है, तो ये पार्टिकल जो है वो मूव किया। अब होता क्या है कि उसके बाद ये जो नेक्स्ट वाला पार्टिकल है वो भी अपने आप अब वो ऊपर जाता है और नीचे आता है, लेकिन जस्ट थोड़ी देर बाद, जस्ट थोड़ी देर बाद। फिर इसके बाद वाला जो पार्टिकल है वो भी वैसे ऊपर जाता है और फिर नीचे आता है, लेकिन जस्ट थोड़ी देर बाद। फिर उसके बाद वाला जो पार्टिकल है वो भी ऊपर जाता है और फिर नीचे आता है जस्ट थोड़ी देर बाद। और फिर आगे वाले पार्टिकल्स वही मोशन, आइडेंटिकल मोशन रिपीट करते हैं, but shifted in time, but shifted in time. तो सारे पार्टिकल्स वही मोशन करने लगते हैं बट शिफ्टेड इन टाइम, जैसा कि अभी हमने उस इल्यूजन में आपको बताया। तो उससे एक इल्यूजन क्रिएट होता है कि ये जो शेप है, ये जो पल्स है, वो आगे की तरफ ट्रैवल करते हुए हमें दिखाई देती है, वो आगे की तरफ ट्रैवल करते हुए दिखाई देती है। आपको समझ में आ रही बात? तो जो इल्यूजन मैंने आपको समझाया वो ये स्ट्रिंग का इल्यूजन था। तो आप प्लीज नोट करें, यहाँ पे ये पल्स आगे जा रही है बट कोई भी पार्टिकल आगे की तरफ मूव नहीं कर रहा है, कोई भी पार्टिकल आगे की तरफ मूव नहीं कर रहा है। स्टूडेंट्स, पार्टिकल्स कैसे मूव कर रहे हैं? वो वाई एक्सिस के लॉन्ग, वाई एक्सिस के लॉन्ग मूव कर रहे हैं। और ये शेप आपको कैसे मूव करता हुआ दिखाई दे रहा है? एक्स एक्सिस के लॉन्ग, ठीक है। तो स्टूडेंट्स यहाँ पे इल्यूजन क्रिएट होता है, स्टूडेंट्स कंफ्यूज हो जाते हैं, उनको लगता है कि अच्छा ये पल्स आगे जा रही है, कुछ आगे जा रहा होगा, रोप का कोई पार्ट आगे जा रहा होगा। ऐसा कुछ भी नहीं हो रहा है, रोप तो सिर्फ वर्टिकली ऑसिलेट कर रही है, राइट स्टूडेंट्स। तो स्टूडेंट्स मैंने यहाँ पे थोड़ा क्लीन अप कर दिया है ताकि मैं आपको थोड़ा और चीजें समझा सकूं। जैसे देखो स्टूडेंट्स क्या होता है कि हमने ये देखा कि पहले पार्टिकल को आदमी ने ऊपर की तरफ घींचा जड़ देके और फिर नीचे लेके आया, तो उसके बाद आगे के पार्टिकल्स ही मूव करने लगे, आगे के पार्टिकल्स ही मूव करने लगे, but slightly delayed in time, but slightly delayed in time. तो ऐसा क्यों होता है, ऐसा तो आपको समझ में आ ही रहा होगा, बट थोड़ा सा और हम टेक्निकल टर्म्स में उसको देखेंगे कि ऐसा क्यों हो रहा है। तो देखो स्टूडेंट्स, एक इलास्टिसिटी नाम का चैप्टर हमने पढ़ा था, हो सकता है आपको याद नहीं हो या फिर आपने नहीं पढ़ा हो, तो उससे रिलेटेड एक छोटी सी बात है जो हम यहाँ पे रिवाइंड कर लेते हैं कि अगर ऐसी कोई भी रोप हो, अगर ऐसी कोई भी रोप हो तो उसको हम ऐसे सोच सकते हैं कि उसमें बहुत सारे छोटे छोटे मॉलिक्यूल्स हैं जिनको हम बॉल्स की तरह सोच सकते हैं, पार्टिकल्स की तरह सोच सकते हैं, ठीक है। बहुत सारे छोटे छोटे बॉल्स, मॉलिक्यूल्स या पार्टिकल्स हैं, बहुत पास पास है, मैं दूर क्यों बना रहा हूं ताकि क्लैरिटी रहे। और हम ऐसा सोच सकते हैं कि वो छोटे छोटे स्प्रिंग से कनेक्टेड आपस में, अंदर वो छोटे छोटे ऐसे स्प्रिंग से कनेक्टेड है, ऐसा हम सोच सकते हैं, ठीक है। समझ रहे हो आप? किसी भी रोप को आप इस तरह से इमेजिन कर सकते हो to understand the physics of rope deeply, to understand the physics of rope deeply. अब स्टूडेंट्स बहुत क्लियर है, आदमी जर्क देके इसको ऊपर और नीचे ले जाता है, तो अब क्योंकि दूसरा पार्टिकल पहले वाले से स्प्रिंग के द्वारा अटैच्ड है, स्प्रिंग के द्वारा अटैच्ड है, तो जब ये ऊपर जाएगा ऊपर जाएगा तो जस्ट थोड़ी देर बाद ये भी जाने लगेगा, ये भी जाने लगेगा।
और फिर जैसे ये ऊपर जाएगा तो ये अपने बगल वाले को ऊपर खींचेगा, ये भी जाएगा। फिर जैसे ये ऊपर जाएगा ये भी अपने बगल वाले को खींचेगा, ये भी ऊपर जाएगा। तो आपको समझ में आया क्यों जब इसको खींचा जाता है तो आगे वाले भी मोशन करते हैं। आपको ये भी समझ में आ रहा होगा क्या क्यों motion is slightly delayed, why motion is slightly delayed, ठीक है। तो स्टूडेंट्स इसलिए हम कई बार बोलते हैं कि wave propagates due to elastic nature of rope, due to elastic nature of rope, ठीक है। इलास्टिक नेचर ऑफ रोप का मतलब है कि ये रोप के अंदर ये स्प्रिंग्स का होना। अब कुछ और इंपॉर्टेंट चीजें देखते हैं स्टूडेंट्स। जैसे देखो इसको हम वेव बोल रहे हैं, वेव बोल रहे हैं, तो मैंने आपको बताया था कि वेव में क्या होना चाहिए स्टूडेंट्स। वेव में क्या होता है कि मास का ट्रांसफर नहीं होता है और एनर्जी का ट्रांसफर होता है। थोड़ा देखो आप ध्यान से कि क्या ऐसा हो रहा है यहां पे। देखो स्टूडेंट्स बिल्कुल हो रहा है, पार्टिकल सिर्फ ऊपर नीचे मूव कर रहे हैं, ऊपर नीचे मूव कर रहे हैं, ऊपर नीचे कर रहे हैं, ठीक है। कोई भी पार्टिकल यहां से यहां तक मूव करके नहीं जा रहा है, कोई भी पार्टिकल यहां से यहां तक मूव करके नहीं जा रहा है, राइट। वो मूव करता है वापस अपनी जगह पे आ जाता है, वो ऊपर जाता है फिर वापस अपनी जगह पे आ जाता है, वो जंप करके आगे नहीं जा रहा है। तो there is no transfer of mass clearly, but is there is a transfer of energy? Yes students it is. देखो जब ये पल्स यहां पे है तो यहां के पार्टिकल्स मूव कर रहे हैं, यहां के पार्टिकल्स मूव कर रहे हैं, मतलब यहां पे उनके पास कुछ काइनेटिक एनर्जी होगी। जब ये पल्स यहां पहुंच पहुंच गए तो यहां के पार्टिकल्स एक्चुअली मूव कर रहे हैं, मतलब यहां पर काइनेटिक एनर्जी है। जब यही पल्स थोड़ी देर बाद और आगे पहुंच जाएगी, यहां पहुंच जाएगी जब ये पल्स, ठीक है, तो यहां के पार्टिकल्स मूव कर रहे होंगे, उनके पास काइनेटिक एनर्जी होगी। तो आप देख सकते हैं जैसे जैसे ये पल्स आगे जा रही है, जैसे जैसे पल्स आगे जा रही है, एनर्जी भी, काइनेटिक एनर्जी भी आगे की तरफ जा रही है, आगे की तरफ जा रही है। तो एनर्जी का फ्लो हो रहा है students, that's why this is a wave, this is a wave, ठीक है। दूसरा स्टूडेंट्स हम यहां पे बोलेंगे कि wave is propagating along x axis, wave is propagating along x axis. तो ये जो शेप है और जो एनर्जी है वो एक्स एक्सिस के अलोंग आगे जा रहे हैं, वो एक्स एक्सिस के अलोंग आगे जा रहे हैं, तो हम बोलेंगे वेव भी जो है वो एक्स एक्सिस के अलोंग आगे जा रही है स्टूडेंट्स, राइट। अब स्टूडेंट्स एक और चीज, ये जो वेव है this is a type of transverse wave, this is a type of transverse wave, जैसा कि मैंने आपको कई बार बताया। तो अब टाइम आ गया है कि मैं आपको एक्सप्लेन करूं कि ट्रांसवर्स वेव होने का क्या मतलब होता है स्टूडेंट्स। तो ट्रांसवर्स वर्ड जो आप यहां पे देख रहे हैं उसका मतलब होता है परपेंडिकुलर, उसका मतलब होता है परपेंडिकुलर। तो स्टूडेंट्स आप यहां पे देख सकते हैं कि जो पार्टिकल्स है वो वाई एक्सिस के अलॉन्ग मूवमेंट कर रहे हैं, लेकिन जो वेव है और जो एनर्जी है वो एक्स एक्सिस के अलॉन्ग मूव कर रही है, एक्स एक्सिस के अलॉन्ग मूव कर रही है, लेकिन पार्टिकल जो है वो वाई एक्सिस के अलॉन्ग मूव कर रहे हैं in a perpendicular direction to x. मतलब वेव एक्स एक्सिस के अलॉन्ग जा रही है, पार्टिकल उसके परपेंडिकुलर डायरेक्शन में मूव कर रहे हैं। तो इसीलिए इस वेव को क्या बोलते हैं students, transverse wave, transverse wave. तो स्टूडेंट्स हम डिफाइन भी कर सकते हैं ट्रांसवर्स वेव को, और उसको डिफाइन करने आपसे बहुत फ्रीक्वेंटली पूछा जाएगा। तो हम लिख सकते हैं transverse wave Transverse waves are waves, transverse waves are waves which in which transverse waves are waves in which particles of medium oscillate in a direction perpendicular to perpendicular to propagation of wave। समझ में आई आपको बात स्टूडेंट्स? तो इस तरह से ट्रांसवर्स वेव को डिफाइन किया जाता है and string wave is an example of transverse wave, ठीक है स्टूडेंट। इनफैक्ट मैंने आपको एक टर्म बताया था लॉन्गिट्यूडनल वेव, लॉन्गिट्यूडनल वेव। हालांकि यहां पे हम लॉन्गिट्यूडनल वेव नहीं पढ़ रहे हैं, हम पार्ट टू में पढ़ेंगे। लॉन्गिट्यूडनल वेव क्या होता है, उसमें अगर वेव आगे की तरफ जा रही है तो पार्टिकल्स भी उसी डायरेक्शन में ऑसिलेट कर रहे होते हैं, यही मेन डिफरेंस होता है। वेव जिस डायरेक्शन में जा रही है पार्टिकल्स भी उसी डायरेक्शन में ऑसिलेट कर रहे होते हैं, जबकि इस ट्रांसवर्स वेव में क्या हो रहा है, अगर वेव आगे की तरफ जा रही है तो पार्टिकल्स जो है उसके परपेंडिकुलर डायरेक्शन में ऑसिलेट कर रहे होते हैं। तो लॉन्गिट्यूडनल वेव की अगर डेफिनेशन लिखनी हो तो हम क्या लिख सकते हैं कि longitudinal waves are the waves in which particles oscillate in the same direction as of the as of the propagation of wave, ठीक है, आप लिख सकते हैं उतना तो, ठीक है। इस जैसा मैंने आपको बोला कि इसके बारे में आप डिटेल में पार्ट टू में ही समझेंगे तो वहीं पे आपको ज्यादा समझ में आएगी कहानी।
तो स्टूडेंट्स, अगर dronstudy की ये वीडियोस आपको अच्छे लग रहे हैं तो आप प्लीज इनको लाइक करें, सब्सक्राइब करें, कमेंट्स लिखें स्टूडेंट्स, अपने थॉट्स बताएं, हमारे साथ शेयर करें कि आप और क्या चाहते हैं। और इतना ही नहीं स्टूडेंट्स, सबसे इंपॉर्टेंट सबसे इंपॉर्टेंट नीचे शेयर बटन पे क्लिक करें और अपने दोस्तों के साथ इन वीडियोस को व्हाट्सएप और फेसबुक पे शेयर करें स्टूडेंट्स, ताकि वो भी इन वीडियोस का फायदा उठा सकें स्टूडेंट्स, राइट।